हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम सीखेंगे कि किस तरीके से आप Amino acids को याद रख सकते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि अमाइनो एसिड क्या होते हैं। बच्चों, अमाइनो एसिड वो होते हैं जो जब आपस में कनेक्ट होते हैं तो प्रोटीन बनता है। मान लीजिए ये कोई एक अमाइनो एसिड है, ये कोई दूसरा अमाइनो एसिड है, तीसरा, चौथा एंड पांचवा, ठीक है। ये हमने कुछ Amino acids बना लिए। जब इन अमाइनो एसिड के बीच में पेप्टाइड बॉन्ड बन जाता है, लाइक दिस, लाइक दिस, यानी कि जब ये Amino acids आपस में पेप्टाइड बॉन्ड से कनेक्ट होकर के एक कंप्लीट चेन बना लेते हैं तो इसको बोलते हैं प्रोटीन। तो आपको क्या समझ में आया कि Amino acids प्रोटीन के निर्माण में हेल्प करते हैं, प्रोटीन के सिंथेसिस में हेल्प करते हैं। बच्चों, टोटल Amino acids 20 हैं जो कि प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करते हैं। वैसे तो 20 से ज़्यादा Amino एसिड होते हैं, बट प्रोटीन सिंथेसिस में जो हेल्प करते हैं वो सिर्फ 20 है। ओके, अब बात करते हैं Amino एसिड कितने टाइप के होते हैं। तो बेसिकली Amino acids को हमने दो कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है। One is essential amino acids and another is non essential amino acids. बच्चों, Essential Amino एसिड वो होते हैं जो हमें डाइट से लेने पड़ते हैं, ठीक है। These are taken from diet, मतलब कि हमारी बॉडी इनको नहीं बना सकती है, इसलिए हमारे हमें खाने के जरिए ही ये मिलते हैं। बट जो non essential Amino एसिड है, ये ऐसे Amino एसिड है जिनको हमारी बॉडी खुद से बना सकती है। So these are made by body itself, okay. यानी कि हमें अलग से इनको डाइट से लेने की जरूरत नहीं है, हमारी बॉडी इनको खुद ही बना लेगी। बट Essential वो होते हैं जो हमें डाइट से लेने ही लेने पड़ते हैं, क्योंकि हमारी बॉडी इनको नहीं बना सकती है। अब 10 Essential है बच्चों, 10 non essential Amino एसिड होते हैं। तो इतने सारे कैसे याद रखेंगे, इसके लिए एक ट्रिक बता रहा हूं। आप कोई भी एक वाली लाइन याद कर लीजिए, चाहे तो आप Essential को याद कर लें चाहे non essential को। मैं आज के इस वीडियो लेक्चर में आपको Essential Amino acids को याद रखने की एक ट्रिक बताऊंगा। तो देखिए, आपको ध्यान रखना है, एक चीज लिखता हूं मैं यहां पे, H I V. H I V एक वायरस है जो एड्स कॉज करता है, ठीक है। सो आपको लिखना, याद रखना है H I V positive Aladdin, H I V positive Aladdin may live long.
टेक आर्जिनाइन टैबलेट। ये चीज आपको ध्यान रखनी कि H I V positive Aladdin, Aladdin नाम के बंदे को एच I V AIDS हो गया है और वो अगर उसको लंबे टाइम तक जीना है, मे लिव लॉन्ग, तो उसको टेक आर्जिनाइन टैबलेट, तो उसको आर्जिनाइन टैबलेट लेनी पड़ेगी। अब इसको ड्राइव करते हैं बच्चों, देखिए एच से बन जाएगा आपका histidine, this is your first amino acid. I से हो जाएगा बच्चों आइसोल्यूसिन, ओके, वी से हो जाएगा वेलाइन, पॉजिटिव अलादीन। अब यहाँ पे दो वर्ड है तो क्यों लिखे हैं मैंने, देखिए पॉजिटिव का पी निकाल लो और अलादीन का एला निकाल लो, तो इससे हो जाएगा हमारा फिनाइल एलानिन। फिनाइल का यहाँ पे पी आ गया पॉजिटिव वाला, और एलादिन का एला हमने निकाला तो एलानिन, फिनाइल एलानिन। मे का एम, एम से हो जाएगा बच्चों मैथियोनिन। लिव के एल से हो जाएगा ल्यूसिन। लॉन्ग, लॉन्ग के एल से हो जाएगा आपका लाइसिन। उसके बाद टेक, टेक के टी से हो जाएगा थ्रियोनिन, थ्रियोनाइन। आर्जिनाइन में आपको कुछ भी मॉडिफिकेशन करने की जरूरत नहीं है, ये कंप्लीट एक अमाइनो एसिड का ही नाम है, तो आप इसको ऐसे का ऐसा लिख दीजिए आरजी नाइन। उसके बाद में टैबलेट के टी से हो जाएगा बच्चों ट्रिप्टोफैन, ट्रिप्टोफैन, ओके। तो ये एक सीक्वेंस आप ध्यान रख लीजिए, H I V positive Aladdin may live long, take arginine tablet. उसके बाद नॉन, बाकी जितने भी बच गए आप उसको non essential वाली लिस्ट में पुट ऑन कर देंगे, इस टाइप से ध्यान रख सकते हैं। अब एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जो आपको ध्यान रखनी है, कई बार क्या होता है बच्चों, हिस्टिडिन को और आर्जिनाइन को non essential में देखोगे कुछ बुक्स में लिखा हुआ है और कुछ में Essential में, तो ये क्या फंडा है ये थोड़ा सा मैं आपको समझाता हूं। दो Amino एसिड ऐसे हैं जो एक तो आपका हिस्टिडिन और दूसरा आर्जिनाइन। इसको कभी Essential में लिख देते हैं, कभी non essential में। ऐसा इसलिए है बच्चों क्योंकि ये एक सेमी Essential Amino Acid है, ठीक है। तो सेमी Essential का मतलब क्या हुआ कि कुछ हद तक हमें डाइट से मिल जाता है, कुछ हद तक हमें ये हमारी बॉडी इसको बनाती है। सो कौन कौन सी है? One is your histidine and another is your arginine. These two are semi essential. अब इनको भी याद रखने के लिए बहुत सिंपल सा फंडा आपको ध्यान रख लेना है। जो हरियाणा स्टेट है उसके अंदर एक बहुत ही पॉपुलर सिटी है, दैट इज हिसार। हिसार ध्यान रख लोगे तो आपको तुरंत याद आ जाएगा। देखिए हिसार का शुरू का जो हिस है उससे बन जाएगा आपका हिस्टिडिन और आर से बन जाएगा आपका आर्जिनाइन। यानी कि हिसार के अंदर आपके दो सेमी Essential Amino Acid छुपे हुए हैं, हिस्टिडिन एंड आर्जिनाइन। इसके बाद जितने भी बच गए सारे के सारे आपके non essential में डल जाएंगे। non essential में कौन कौन से होते हैं एक बार फटाफट से मैं उनको लिख देता हूं ताकि आपको पता चल जाए। सो ये 10 आपके हो गए non essential और इधर हमने जो 10 लिखे वो होंगे आपके Essential। एक तरफ के याद करवा दिए, दूसरी तरफ के आपको बाकी के इसमें पुट ऑन कर देने। So that's it, thank you so much.